गुड मॉर्निंग, स्वागत है आप सबों का महात्मा गांधी शिक्षण संस्थान के यूट्यूब चैनल पर। आज हम वर्ग सिक्स के लिए व्याकरण से विशेषण टॉपिक लेकर के आप लोगों के सामने प्रस्तुत हैं। तो सबसे पहले विशेषण कहते किसे हैं? विशेषण खूबी या खासियत को कहते हैं। किसी भी व्यक्ति, वस्तु, स्थान की जब खासियत बताई जाती है तो हम उसे विशेषण कहते हैं। व्याकरणिक भाषा में हम कहेंगे संज्ञा और सर्वनाम के विशेषता बताने वाले शब्द को विशेषण कहते हैं और जिसकी विशेषता बताई जाती है उसे विशेष्य कहते हैं। खूबी को विशेषण कहते हैं और जिसकी खूबी बताई जाती है उसे हम विशेष्य कहते हैं। विशेषण के मुख्य चार भेद होते हैं, गुणवाचक, संख्यावाचक, परिमाणवाचक और संकेतवाचक। गुणवाचक विशेषण के अंतर्गत जितनी भी विशेषताएँ हैं सारे गुणवाचक विशेषण के अंतर्गत ही आ जाते हैं। गुणवाचक विशेषण किसी व्यक्ति, वस्तु, स्थान के रंग, रूप, दिशा, दशा, अवस्था, आकार, प्रकार इत्यादि का बोध कराता है, उसे हम गुणवाचक विशेषण कहते हैं। काला घोड़ा, मरियल आदमी, ऊंचा पहाड़, गहरी नदियाँ, ये जितने भी काला, मरियल, ऊंचा, गहरी, ये सब विशेषण है। ये गहरी नदी की विशेषता तो नदी विशेष हो जाता है, ऊंचा पर्वत का विशेषता तो पर्वत विशेष हो जाता है, काला घोड़ा घोड़ा विशेष्य हो जाता है, मरियल आदमी तो मरियल विशेषण और आदमी विशेष्य हो जाता है। तो जितने भी तरह के विशेषण होते हैं सब इसी गुणवाचक विशेषण के अंतर्गत आते हैं। जब हम इसके परिभाषा करेंगे गुणवाचक विशेषण के तो कहेंगे जो संज्ञा सर्वनाम के गुण दोष, आकार, रंग, दिशा, दशा, अवस्था, काल, स्पर्श इत्यादि का बोध कराए उसे हम गुणवाचक विशेषण कहते हैं। गुणवाचक विशेषण के बाद संख्यावाचक विशेषण है। संख्यावाचक विशेषण सिर्फ संज्ञा सर्वनाम की गिनती बताता है कि ये कितने हैं। जब गिनती मात्र का बोध हो तो उसे संख्यावाचक विशेषण कहते हैं। एक है, दो है, चार है, दस है, बीस है, बीस कलमे हैं तो ये संख्यावाचक विशेषण हो जाता है। परिमाणवाचक विशेषण में सिर्फ मात्रा का बोध कराया जाता है।
मात्रा, वह वस्तु, व्यक्ति, स्थान, संज्ञा, सर्वनाम कितने हैं, ज़्यादा है, कम है, अधिक है, थोड़ा है, बहुत है, यह सब अगर हो तो हम उसे परिमाणवाचक विशेषण कहेंगे। परिमाणवाचक विशेषण में निश्चित परिमाणवाचक और अनिश्चित परिमाणवाचक भी आता है। जब किसी चीज़ की मात्रा निश्चित हो, चार किलो चीनी निश्चित मात्रा है, पाँच लीटर दूध निश्चित मात्रा है, बहुत दूध बहुत चीनी, तो ये अनिश्चित हो जाएगा। तो निश्चित और अनिश्चित परिमाणवाचक विशेषण होते हैं। उसी तरह से संख्यावाचक में भी निश्चित और अनिश्चित संख्यावाचक होते हैं। जब संख्या का निर्धारण कर दिया जाता है कि इतने हैं, तब उसे गणनीय में हम सिर्फ उसका निर्धारण हो जाए कि 400 है, 2 है, 4 है, 10 है, 20 है, तो वह निश्चित संख्यावाचक और बहुत लोग, भीड़, ये सब इतने जब निश्चित नहीं हो तो उसे हम अनिश्चित संख्यावाचक विशेषण कहेंगे। तो संख्यावाचक और परिमाणवाचक में निश्चित और अनिश्चित आता है। अब हम विशेषण के अंतिम भेद जो संकेतवाचक विशेषण है उसे पढ़ेंगे। तो संकेतवाचक विशेषण को ही हम सर्वनामिक विशेषण कहते हैं। सर-, सर्वनामिक या संकेतवाचक विशेषण इसका नाम है। जब उसमें संज्ञा के ठीक पहले किसी सर्वनाम शब्द का प्रयोग हो तो वह सर्वनाम सर्वनाम नहीं होकर के विशेषण बन जाता है। इसमें इशारा होता है, जैसे वह घर, वह सर्वनाम है और घर संज्ञा है। घर के ठीक पहले वह शब्द का प्रयोग हुआ है, इसीलिए यह वह जो है सर्वनाम नहीं होकर के सर्वनामिक विशेषण हो जाता है। इसको हम सर्वनामिक या संकेतवाचक विशेषण कहते हैं। इस तरह से विशेषण के हमने चार भेद पढ़ा। विशेषण संज्ञा सर्वनाम की विशेषता बताने वाले शब्द को कहते हैं। विशेषण के चार भेद गुणवाचक, संख्यावाचक, परिमाणवाचक और संकेतवाचक या सर्वनामिक विशेषण। तो आज के इस वीडियो में हम विशेषण के परिभाषा और भेद को पढ़ेंगे। अगले वीडियो में हम इसके अवस्था को पढ़ेंगे, विशेषण की अवस्था को पढ़ेंगे। तब तक इसे आप लोग याद करेंगे, सीखेंगे और समझने का प्रयास करेंगे। धन्यवाद।